Hello friends, welcome to Z.A garden. और फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगी आपसे अपने कुछ गुड़हल के पौधों के बारे में, Hibiscus plant के बारे में। ये देखिए मेरे कुछ हिबिस्कस के प्लांट्स हैं ये, और ये कुछ तो रूट बाउंड हो चुके हैं जिसमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं हो रही है और ना अच्छी ग्रोथ हो रही है। आपको देखने से ही इसकी कंडीशन पता चल रही होगी। ये जो मैं प्लांट दिखा रही हूँ आपको, ये मेरा कटिंग से लगाया हुआ चार पाँच साल पुराना प्लांट है। मैं हर साल इसको प्रून कर देती हूँ, लेकिन फिर ये बढ़ जाता है काफ़ी, लेकिन इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, बस एक दो ही फूल आते हैं, ज़्यादा फ्लावरिंग नहीं होती है। इसलिए आज मैं इन अपने सारे अपने प्लांट्स को रिपोर्ट करूँगी। इसके लिए देखिए मैंने ये मिट्टी तैयार की है। फिफ्टी परसेंट मैंने जो है सॉइल ली है, सैंड मिक्स सॉइल है ये मेरी, और थर्टी परसेंट के करीब मैंने काउ डंग कंपोस्ट लिया है और ट्वेंटी परसेंट मैंने लिया है कोकोपीट, और इसमें मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ एप्सम साल्ट और इसमें डालूँगी थोड़ा सा फंगी साइड। ये सब मिक्स करके मैं बहुत अच्छा है सॉइल मिक्सचर तैयार कर रही हूँ अपने हिबिस्कस के प्लांट्स के लिए, क्योंकि इसको ये हाई फीडर प्लांट होता है और इसको जो है बहुत अच्छा खाद पानी सब कुछ चाहिए होता है। इसलिए मैं इसके लिए बहुत अच्छा सा, बहुत अच्छी खाद वगैरह डाल के, बहुत पुराना काउ डंग कंपोस्ट है, इसको मिक्स करके बहुत अच्छी सी मिक्सचर तैयार कर रही हूँ उसके लिए। और अपने तीनों, तीन प्लांट है मेरे गुड़हल के, उसको मैं रिपोर्ट करूँगी। एक मेरा जो कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है, काफ़ी पुराना प्लांट है, उसमें अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती है, बस एक दो ही फूल आते हैं और बहुत छोटे छोटे फूल आते हैं। ये देखिए मैं थोड़ी सी डीएपी भी इसमें मिक्स कर रही हूँ। डीएपी बहुत अच्छी रहती है हमारे प्लांट्स की ग्रोथ के लिए, बहुत अच्छी होती है, अच्छी फ्लावरिंग के लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है डीएपी, इसलिए मैं थोड़ी सी डीएपी को इसमें मिक्स कर रही हूँ अपने सॉइल मिक्सचर में। ये देखिए इस तरह से सारी चीज़ों को मिला के खूब अच्छा सा मिक्सचर तैयार करना है, एकदम एक वेल ड्रेन सॉइल तैयार करना है। ये देखिए फ्रेंड, ये मेरे गमले मिट्टी के भरे हुए रखे हैं, कुछ प्लांट्स मेरे सूख गए थे जो वो मैंने खाली कर लिए हैं। थोड़े बड़े पॉट्स में मैं इन प्लांट्स को शिफ्ट करूँगी अब। ये देखिए इस तरह से जो है ड्रेनेज होल पर थोड़ी सी गिट्टियाँ वगैरह रख ली और इसमें मिट्टी भर के मैं अपने पॉट्स को तैयार करके रख लूँगी। ये मैंने नीचे देखिए थोड़ी सी ड्राई लीव्स हैं, कुछ उसकी सूखी टहनियाँ हैं नीम की, सब नीम की पत्तियाँ हैं ज़्यादातर इसमें, तो इसलिए मैं इसको इसमें डाल रही हूँ ताकि कोई इसमें कोई फंगिसाइड, फंगस वगैरह का अटैक नहीं हो और नीम की पत्तियों से बहुत अच्छा रहता है और ड्रेनेज भी अच्छा रहेगा नीम की पत्तियाँ नीचे डालने से, इसलिए मैं इस पॉट को थोड़ा सा पत्तियों से फिल कर रही हूँ। ये देखिए ऊपर से मैंने इसमें सॉइल डाल दिया और सॉइल डाल के मैं मिट्टी भर के मैं अपने पॉट्स को तैयार करके रख रही हूँ ताकि मैं तीनों अपने प्लांट्स को एक साथ रिपोर्ट कर सकूँ। ये देखिए ये भी मैं खाली कर रही हूँ क्योंकि मैं पुरानी मिट्टी में इन, इनको रिपोर्ट नहीं करना चाह रही हूँ इन प्लांट को, इसलिए कि पुरानी मिट्टी में मेरे कुछ प्लांट सूख गए थे तो पता नहीं क्या वजह थी क्या नहीं थी, इसलिए मैं उस मिट्टी को बिल्कुल रिमूव कर रही हूँ, हटा रही हूँ उसको। ये देखिए इसको भी ऐसे ही कर लेना है, इस पॉट को भी तैयार कर लेना है।
पॉट को तैयार करके रख दे रही हूँ मट्टी भर के। उसके बाद में मैं आपको अपने पौधे दिखाऊँगी कि मेरे जो गुड़हल के जो पौधे हैं वो क्या प्रॉब्लम है उसमें, रूट बाउंड हो गए हैं या कुछ और प्रॉब्लम है। दो मेरे प्लांट तो पिछले साल के ही हैं, बरसात में मैंने न्यू प्लांट्स ख़रीदे थे वो Hibiscus के, और एक मेरा पुराना है कटिंग्स लगाया हुआ प्लांट, काफ़ी पुराना हो गया है, उसमें बहुत कम फ्लावरिंग हुई है। इसलिए मैं इस टाइम पर, ये वक्त ऐसा है, इस, इस टाइम पर आप जो है अपने प्लांट्स की रिपोर्टिंग कर सकते हैं, प्रूनिंग कर सकते हैं। तो मैं प्रूनिंग भी करूँगी और रिपोर्टिंग भी दोनों साथ साथ करूँगी। ये देखिए मेरा ये कटिंग से लगाया हुआ बहुत पुराना प्लांट है, चार पाँच साल पुराना हो गया है। देखिए आप इसकी स्टेम देख के आपको लग रहा होगा इसकी ब्रांचेस कितनी मोटी मोटी जड़ीली टाइप की हो गई हैं बिल्कुल। अब मैं सबसे पहले इसको प्रून कर दे रही हूँ ताकि मुझे इसमें से प्लांट को पॉट में से निकालने में आसानी हो जाए। इस तरह से देखिए सारे मैं ब्रांचेस को काट के निकाल दूँगी। इसके बाद इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और नई ग्रोथ आएगी, नई ब्रांचेस आएंगी तो फ्लावरिंग भी करेगा ये और अच्छा खाद पानी सब मिल जाएगा इसको, तो ये प्लांट सही हो जाएगा। क्योंकि ये काफ़ी पुराना हो गया है, एक ही पॉट में कई साल से ये लगा हुआ है, तो ये काफ़ी रूट बाउंड हो चुका है, ऊपर से ही जड़ें नज़र आने लगी हैं और बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं कर रहा है अच्छी, एकदम अजीब सा प्लांट डल होके रह गया है। इसलिए मैं इसको जो हूँ रिपोर्ट कर, सॉरी, मैं इसको पहले प्रून कर रही हूँ, उसके बाद में रिपोर्टिंग करूँगी। प्रूनिंग करने के बाद जो है रिपोर्टिंग थोड़ी आसानी से हो जाएगी, क्योंकि अच्छा खासा बड़ा सा प्लांट है ये। ये देखिए इस तरह से मैंने प्रूनिंग कर दी है। देखिए कितने सारी ब्रांचेस काट के मैंने निकाली हैं, ढेर लगा हुआ है। और जो भी छोटी छोटी सी सूखी सूखी सी पुरानी ब्रांचेस हैं वो सबको काट दीजिए, काट देना है। मैं सब काट के निकाल रही हूँ। अब इसको निकालना है, इसमें से निकालना बहुत मुश्किल काम होगा क्योंकि मिट्टी इसकी थोड़ी सी नम है, गीली है, थोड़ी सी मॉइस्ट है इसकी मिट्टी। ये देखिए आपको दिख रही होंगी, ज़रा सी मैंने खुरपी इसमें चलाई है, हल्की सी अभी मिट्टी हटाई है तो एकदम से नसें जड़ें सब ऊपर आने लगी हैं। बहुत बुरी तरीके से रूट बाउंड है ये प्लांट हमारा, क्योंकि काफ़ी टाइम से रिपोर्टिंग नहीं हो पाई है। अब इसको निकालना आसान काम नहीं है, लेकिन मैं निकालूंगी इसको, कोशिश करूँगी थोड़ा थोड़ा सा मिट्टी को हटा के निकालने की कोशिश। देखिए आप लोग देख सकते हैं किस कदर की रूट्स हैं निकली हुई इसमें। अगर ये मिट्टी बिल्कुल सूखी होती तो बहुत आसानी से जो है ये निकल जाता, लेकिन मिट्टी थोड़ी सी मॉइस्ट है इसलिए ये चिपका चिपका सा है। फ्रेंड्स आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स को और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप लोग जो है लाइक करना भूल जाते हैं और सब्सक्राइब भी नहीं करते हैं चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करें आप लोग।
ये देखिए कितना रूट बाउंड है, आपको देखने से पता चल रहा है इसकी रूट्स किस कदर बढ़ चुकी हैं। नीचे से बिल्कुल चिपकी हुई थी पॉट में, रूट्स बहुत मुश्किल से निकला है ये, बहुत ताकत लगाने के बाद ही निकला है ये। अब ये देखिए नीचे की जो एक्स्ट्रा रूट्स हैं बढ़ी हुई, इनको सबको काट के निकाल दे रहे हैं। इनको निकाल देंगे और जो बस ऊपर ऊपर की ज़रूरी रूट्स हैं उनको ही रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा रूट्स जितनी भी बढ़ गई हैं उनको निकाल देंगे। और ये मोटी मोटी सी जो रूट्स हैं इनको नहीं हटा रहे हैं, क्योंकि इनको हटाऊंगी अगर तो हो सकता है प्लांट्स में कुछ फ़र्क पड़ जाए उससे और प्लांट्स हमारा ख़राब भी हो सकता है, तो इसलिए मैं इनको नहीं हटा रही हूँ। देखिए ये मैंने आधे से ज़्यादा रूट्स निकाल दी हैं काट के इसकी, बहुत ज़्यादा रूट्स बढ़ गई थी इसकी, बिल्कुल नीचे चिपक गई थी रूट्स, चारों तरफ चिपकी हुई थी, बहुत मुश्किल से कटा है। ये रूट्स मैं काट के एक आध निकाल दे रही हूँ, बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई हैं, लगाने में भी दिक्कत होगी, इसलिए देखिए इस तरह से सारी रूट्स को जो एक्स्ट्रा बाहर निकली हुई हैं सबको प्रून कर दीजिए, बहुत अच्छा ग्रो कर जाएगा ये। अब देखिए कितना आपको देखने से अंदाज़ा लग रहा होगा कितना पुराना प्लांट हो गया ये, कम से कम पाँच छः साल पुराना है ये प्लांट। मैंने एक छोटी सी कटिंग लगाई थी, उस कटिंग से इतना बड़ा प्लांट बन गया, जबकि मैं लास्ट ईयर भी इसको प्रून कर चुकी हूँ, हर साल प्रून कर देती हूँ फिर बढ़ जाता है, लेकिन फ्लावरिंग नहीं करता है अच्छी है। तो इस बार मैंने सोचा इसको रिपोर्ट करना ज़रूरी है, रिपोर्टिंग के बाद ही अच्छे रिजल्ट्स मिल सकते हैं हमको। और ये अच्छा टाइम है, फरवरी मंथ में हम अपने प्लांट्स पर हर तरीके का काम कर सकते हैं, प्रूनिंग कर सकते हैं, रिपोर्टिंग कर सकते हैं, कटिंग्स लगा सकते हैं और नए प्लांट्स भी लगा सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा टाइम है हमारे प्लांट्स की ग्रोथ के लिए। समर, ये स्प्रिंग सीज़न में हम लोग सब काम कर सकते हैं। आने वाले समर में हम लोग ये सब काम नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए ये सारे काम अभी करना है। ये देखिए मेरा दूसरा प्लांट है, ये लास्ट ईयर मैंने बरसात में लेके लगाया था, ख़रीदा था मैंने। तो इसमें जो है डबल पेटल्स वाले फ्लावर आते हैं, इसमें भी बहुत छोटे फ्लावर आ रहे हैं और बड्स भी कम बन रही हैं, तो इसलिए मैं इसको भी रिपोर्ट कर रही हूँ। ये भी देखिए रूट बाउंड हो गया है एक साल में और पूरे प्लांटर में इसकी रूट्स चिपकी हुई हैं। ये धीरे धीरे से टैप करने से जो है मिट्टी छूट जाती है और आसानी से प्लांट बाहर आ जाता है। ये देखिए आप लोगों को अंदाज़ा लग रहा होगा इसकी रूट्स कितनी बढ़ गई हैं, मिट्टी में भी रूट्स सब मिक्स हैं, सब पॉट में हैं लगी हुई। तो इस तरह से इसको भी निकाल देना। इसे भी मैं बड़ा पॉट दे रही हूँ, छोटे से पॉट में लगा हुआ था इसलिए मैं बड़े पॉट में इसको लगा रही हूँ। अब जो मेरे पुराने पॉट खाली हुए हैं, कुछ मेरे प्लांट्स सूख गए थे, तो वही पॉट मैं यूज़ कर रही हूँ। वो बड़े साइज़ के पॉट हैं इसलिए मैं वही वाले पॉट यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए इसकी भी एक्स्ट्रा रूट्स जो है निकाल देना है और उसको इस तरीके से मैंने इस पॉट में लगा दिया है। इसको भी मैंने बड़ा पॉट दे दिया है, तो अभी अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। ये देखिए ये मेरा रेडी हो गया है लग के दूसरा प्लांट भी।
ये तीसरा एक मेरा ये Hibiscus का प्लांट है। ये देखिए इसकी पत्तियों का कलर देखिए कितनी खूबसूरत पत्तियाँ हैं इसकी, बहुत प्यारा प्लांट है ये, लेकिन ये बिल्कुल डल डल सा रहता है। पत्तियाँ इसकी मुरझाई मुरझाई सी रहती हैं, कोई भी इसमें फ्रेशपन नहीं दिखता है बिल्कुल भी तो इसलिए मैंने इसको भी रिपोर्ट करना चाहिए। ये भी बहुत छोटे से पॉट में लगा हुआ है तो इसलिए मैं सोच रही हूँ उसको भी देखिए, रूट्स देखिए इसकी कितनी हैवी हो रही हैं तो इसलिए मैं इसको भी थोड़े बड़े पॉट में लगा रही हूँ, क्योंकि Hibiscus के प्लांट की रूट्स बहुत ज़्यादा बढ़ती हैं, बहुत तेज़ी से फैलती हैं और इसको थोड़ा बड़ा पॉट ही चाहिए होता है, छोटे पॉट में ये अच्छा सर्वाइव नहीं कर सकता है। तो इसको भी मैं रूट्स इसकी थोड़ी सी मैंने काट के निकाल दी है। देखिए ये बड़ा पॉट है, इसमें मैं लगा रही हूँ। और सॉइल मिक्सचर मैंने बहुत अच्छा तैयार किया है, बहुत बेहतरीन, जिससे ये हमारे प्लांट्स की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ कटिंग्स मैंने निकाली थी जो मैंने प्रूनिंग की थी, तो कुछ अच्छी ब्रांचेस मुझे दिख रही थी, मैं इसकी कटिंग लगा दे रही हूँ। अगर ये होंगी तो ग्रो हो जाएंगी, तो मेरे कुछ प्लांट बन जाएंगे। कोशिश करूँगी ये ग्रो हो जाएँ और इनको लगा के अच्छी सी मैंने सॉइल इसमें भर के पॉट में, और इसमें मैंने ये कटिंग लगाई हैं। और देखिए ये ग्रो हो सकती हैं, नहीं भी हो सकती हैं, कोई ज़रूरी नहीं है ग्रो हो जाएँ, इसमें मैं शेड में रख दूँगी। ये देखिए मेरे सारे सारे प्लांट जो हैं रेडी हो गए हैं और ये सब यहाँ पर रखे हुए हैं, बस इसमें वाटरिंग करना बाकी है, वाटरिंग कर दूँगी अच्छे से मैं, और ये मेरे प्लांट्स शेड में रखे रहेंगे। Thanks for watching friends.